इस टाइप का क्वेश्चन को हम कैसे करेंगे? मिनिमम मैक्सिमम क्वेश्चन है। तो क्या बोलता है? So that right circular cylinder of given surface and maximum volume, मतलब हमको सरफेस एरिया दिया हुआ है और ये बोल दिया है कि मैक्सिमम वॉल्यूम है, ठीक है, such that it height, its height is equal to diameter of the base. मतलब जो सिलेंडर होगा हम लोग का, जो सिलेंडर है इसका जो हाइट है ये रेडियस हो गया और ये हम लोग का हाइट हो गया। Height is equal to the diameter of the base, मतलब ये डायमीटर और ये हाइट दोनों क्या है, सेम है। तो हम इसको लिख सकते हैं, ये हम लोग का एच है, तो ये, ये जो, अ, डायमीटर आपका है ये भी क्या हो जाएगा, एच होगा। तो देखिए आप कंसीडर कीजिए पहले, let R and H be the radius of the cylinder. इस टाइप का पहले लिखेंगे हम लोग, क्या क्या कंसीडर कर रहे हैं। Cylinder,
radius and height होगा ना?
yes, radius and height, radius and height of the cylinder. इसके बाद अगर हम बोलेंगे यहाँ पे surface area, then surface area is given by S, S is equal to क्या होता है सरफेस एरिया, मतलब formula 2 pi R H plus pi R square. ये हम लोग का क्या हो गया, सरफेस एरिया हो गया। अब देखो यहाँ पे सरफेस एरिया हम लोग के पास दिया हुआ है, ये कांस्टेंट हुआ, ठीक है, सरफेस एरिया कांस्टेंट हो गया। रेडियस और हाइट जो है ये हम लोग का वेरिएबल क्वांटिटी है, तो इनमें से कोई एक, एक वैल्यू का हम, ए, इन दोनों वेरिएबल में से किसी एक का हम वैल्यू निकाल लेंगे। तो किसका निकालेंगे, चलिए एच का निकाल लेंगे, ज़्यादा इजी होगा। तो ये H S minus pi R square equal to 2 pi R H, क्योंकि आर का, क्योंकि आर जो है हम लोग का पावर में कुछ है, तो ये 2 पाई आर इस तरह से लिख लिए is equal to H, is equal to H. ये हम लोग का क्या हो गया, हाइट हो गया, हाइट हम निकाल लिए हैं। अब हमको वॉल्यूम को मैक्सिमम दिखाना है, तो चलिए वॉल्यूम का बारे में थोड़ा बात कर लेते हैं। Let V be the volume, V be the volume of the cylinder, Maxima और मिनिमम है, आप लोग को थोड़ा को स्टेटमेंट तो लिखना पड़ेगा, तो इसीलिए हम स्टेटमेंट इस तरह से लिखेंगे। तो वॉल्यूम इक्वल टू क्या होगा, पाई आर स्क्वायर एच। एच का जो वैल्यू निकला है आप यहाँ पे रख दो, तो वी आ जाएगा क्या, पाई आर स्क्वायर, एच का वैल्यू हो जाएगा S minus pi R square by two pi R. इस तरह से हम लोग का ये वॉल्यूम निकला। यहाँ से जो क्वांटिटी कट जाएगा उसको काट लेना है, ये पाई और ये पाई कटेगा, यहाँ से एक आर और ये एक आर कट जाएगा। तो मतलब v अगर हम लोग का आएगा तो फाइनली क्या आएगा, v is equal to, v is equal to R by two और ये s minus pi R square. इस तरह से हम क्या किए, इसका वॉल्यूम को निकाल लिया। अब देखिए अगर हम लोग वॉल्यूम निकाल चुके हैं तो v को हम लिख सकते हैं v is equal to, v is equal to S R by two और इसको हम मल्टीप्लाई कर लेंगे, ठीक है। तो ये pi r square by R का पावर में थ्री बाई टू, आर का पावर में थ्री बाई टू, ये हम लोग का इस तरह से वॉल्यूम निकल गया। अब डी वी बाई डी हमको क्या चाहिए, for minima and maxima, for minima and maxima D V by D R. देखिए यहाँ पे वेरिएबल आर है, इसीलिए हम आर के रेस्पेक्ट में इसको डिफ्रेंशिएट कर रहे हैं। अगर करेंगे तो यहाँ पे एस बाई टू होगा और माइनस यहाँ पे थ्री क्या होगा, three pi R square by two, ये हम लोग के पास आएगा। इस तरह से हम लोग निकाल लेंगे। ये जो हम सरफेस इनिशियली जब हम सरफेस एरिया लिए थे, इसका फॉर्मूला थोड़ा हम गलत लिख दिए थे। यहाँ पे टू पाई आर स्क्वायर होगा, क्योंकि देखिए ऊपर वाला जो सर्कल है इसका एरिया और नीचे वाला जो सर्कल है इसका एरिया ये ऐड होगा, इसीलिए टू पाई आर स्क्वायर होगा। और टू पाई आर एच जो है, टू पाई आर एच जो है ये क्या है, इसका कर्व सरफेस एरिया है, सी एस ए है, कर्व सरफेस एरिया है। तो यहाँ पे हम देखिए यहाँ पे हमको टू भी लगाना था, तो ये चीज़ यहाँ पे हमको टू भी लगाना था। कॉमन निकालेंगे तो ये टू पाई आर होगा और आर प्लस एच होगा। चलिए हम यहाँ पे एच निकाल लेते हैं, S minus two pi r square by two pi r होगा इक्वल टू एच। मतलब यहाँ पे पाई आर स्क्वायर की जगह बस टू पाई आर स्क्वायर होगा। यहाँ पे टू पाई कर लीजिए, एकदम सही हो जाएगा। फिर यहाँ पे टू कर लेना है हमको। ये अगर टू करेंगे तो ये टू और टू कैंसिल होगा और यहाँ पे ये टू बचेगा नहीं, ठीक है, ये टू नहीं बचेगा। फिर हम डिफ्रेंशिएट करेंगे तो थ्री पाई आर स्क्वायर हो जाएगा। S by two three pi r square, ये हम लोग का क्या आया, D V by D R आया। फॉर मिनिमम maxima क्या था, D V by D R is equal to zero होना चाहिए, यही कंडीशन था हम लोग का। तो चलिए इसको हम जीरो करते हैं और आर का वैल्यू निकाल के देखते हैं क्या आएगा। S by two minus three pi r square equal to zero. तो इससे आप देख सकते हैं हम लोग का रिजल्ट क्या आ रहा, S minus six pi r square equal to zero, मतलब एस का वैल्यू क्या आ जाएगा, six pi r square. S का वैल्यू आया सिक्स पाई आर स्क्वायर. यहाँ तक कर लिए। अब हमको क्या चेक करना है, थोड़ा इसको मिटाते हैं हम। अब हमको क्या निकालना है, हमारा नेक्स्ट स्टेप होना चाहिए, हमको D V by D, D V square by D square V by D X D R square, ये हमको निकालना है। तो जब हम इसको फिर से डिफ्रेंशिएट करेंगे तो देखिए ये वाला जो टर्म होगा ये क्या होगा, कांस्टेंट है पूरा, ये जीरो हो जाएगा और माइनस सिक्स पाई आर होगा। ये देखिए D square B by D R square जो आया ये क्या आया, लेस देन जीरो आया। That means क्या होना चाहिए, ये हम लोग का मैक्सिमम का कंडीशन होना चाहिए, ये maxima का कंडीशन है। तो हमको मिल गया वॉल्यूम क्या होगा, मैक्सिमम होगा, क्योंकि ये D square V by D X D R square less than zero है हम लोग का। अब आप यहाँ से आर का वैल्यू निकाल सकते हो। आर का वैल्यू हम कैसे निकालेंगे, बस एस का वैल्यू हमको पता है। देखिए एस का वैल्यू क्या है, ये है एस का वैल्यू, ये एस का वैल्यू है, हम पुट कर लेंगे। आते हैं, देखिए हमको maxima मिल चुका है, मतलब वॉल्यूम हम लोग का मैक्सिमम होगा, हमको इतना पता है। अब हम इसको निकालते हैं, ये हमको प्रूव करना है कि जो आर होगा और एच होगा, मतलब जो डायमीटर होगा और हाइट आपका होगा वो क्या होगा, इक्वल होगा। तो देखिए एस का वैल्यू हमको पता है, ये चीज़, ये एस का वैल्यू है, क्यों ना हम एस का वैल्यू यहाँ पे पुट कर दें। यहाँ पे तो पुट करते हैं two pi r h plus two pi r square is equal to six pi r square. देखिए ये वाला टर्म को हम इधर ले जाएँगे तो ये क्या हो जाएगा, two pi r h is equal to क्या होगा, six pi r square minus two pi r square, मतलब ये फोर पाई आर स्क्वायर आ जाएगा। और इधर आपका आएगा टू पाई आर एच, ये आर एक कटेगा, यहाँ से एक कटेगा, टू पाई ये टू से कटा, मतलब एच का वैल्यू देखिए क्या आया, टू आर आया। अच्छा टू आर का मतलब क्या होता है, यही टू आर का मतलब ही हम लोग क्या होता है, डायमीटर होता है। तो हम लोग प्रूव कर दिए, हेंस, हेंस लिख सकते हैं the volume is maximum, maximum when height is twice of, twice of क्या है, radius, radius, twice of radius means that is height is equal to diameter. यही चीज हम लोग प्रूव कर लिए, बस इस क्वेश्चन में यही था, ठीक है। क्वेश्चन क्या बोलता है, of all the close cylinder can of a given volume. Volume हम लोग का दिया हुआ है, वॉल्यूम जो है ये two pi, pi r square h, pi r square h जो है ये हम लोग का hundred C M cube, centimetre cube दिया हुआ है। तो बोलता है find the dimension of the can, can का डायमेंशन निकालना है which has the minimum surface area. मतलब ये एक सिलेंड्रिकल कैन अगर हुआ तो इसका क्या निकालना है हमको, डायमेंशन निकालना है। डायमेंशन मीन्स आपको हाइट और इसका रेडियस निकालना पड़ेगा। अगर इसका सरफेस एरिया मिनिमम हुआ, मिनिमम अगर हुआ तो इसका हाइट निकालो आप, ये हाइट है और ये रेडियस है, हाइट और रेडियस आपको निकालना पड़ेगा, यही बात हो रहा है, ठीक है। क्वेश्चन यही बोला गया है। इसको सॉल्व करते हैं हम लोग। देखिए पहले तो लिख देंगे let R and H be the radius, radius and height of the can, ठीक है, ऑफ द कैन। कैन का क्या है, रेडियस और हाइट है। अब गिवन क्या दिया हुआ है, गिवन आपका दिया हुआ है volume is equal to pi r square h is equal to hundred. अब देखिए ये जो दिया है इसमें, इस इक्वेशन में हम देख सकते हैं दो वेरिएबल है, तो हम एक वेरिएबल का वैल्यू निकाल लेते हैं। ये हंड्रेड बाई क्या होगा, आर स्क्वायर होगा। एच का वैल्यू हम इससे निकाल लिए। अब हमको सरफेस एरिया को मिनिमम दिखाना है, तो क्या करना पड़ेगा, surface area, let surface area be S and S is equal to क्या हो जाएगा, two pi r h plus two pi r square. ये ऊपर वाला एरिया और नीचे वाला एरिया ऐड होगा, इसीलिए टू पाई आर स्क्वायर होगा। अब देखो इस, इसमें आपको क्या करना है, डिफ्रेंशिएट करना है। डिफ्रेंशिएट तो करेंगे, लेकिन ये h को पहले एलिमिनेट करेंगे। यहाँ पे पहले इसको वन वेरिएबल बनाएँगे। ये जो h दिख रहा है इसको हम चेंज करेंगे, मतलब ये टू पाई आर हुआ और h का वैल्यू आप देख सकते हो हंड्रेड बाई आर स्क्वायर है plus two pi r square. तो इस तरह से हम सरफेस एरिया निकाल लिए। तो s इक्वल टू आया, यहाँ से एक आर कैंसिल आउट होगा, तो ये 200 pi by r plus two pi r square.
दादा।
एक मिनट, देखिए ये जो पाई है यहाँ पे मिस हो गया, ये पाई यहाँ पे आना चाहिए, तो यहाँ पे भी पाई होगा, इसीलिए पाई कट नहीं रहा था, ये पाई इधर होगा, ये पाई भी कैंसिल हो जाएगा, तो हम पाई को लिखते नहीं इधर, अच्छा होगा, पाई को हम नहीं लिखेंगे, टू हंड्रेड बाई आर होगा, ठीक है। अब आप कर लो यहाँ पे D S by D R, D S by D R क्या होगा, ये minus two hundred by r square होगा, ठीक है, क्योंकि वन बाई आर है, वन बाई आर का डिफ्रेंसिएशन क्या होता है, minus one by r square होता है। डिफ्रेंशिएट किए, अब इसको डिफ्रेंशिएट कीजिए, फोर पाई क्या होगा, आर होगा। अब हम जानते हैं फॉर minima एंड maxima क्या करना है, minima and maxima D S by D R जो है इज इक्वल टू जीरो करना है। तो चलिए जीरो करते हैं इसको हम।
Minus two hundred by r square plus four pi r is equal to zero. LCM ले लीजिएगा इधर, r square minus two hundred plus four pi r cube is equal to zero. अब देखिए क्या आ रहा है, आर क्यूब का वैल्यू क्या आएगा, देखिए ये आर स्क्वायर इधर आएगा तो जीरो हो जाएगा और फिर आर क्यूब का वैल्यू आ जाएगा two hundred by four pi, ये आ जाएगा आर क्यूब का वैल्यू। तो काट लेते हैं इसको फिफ्टी, तो आर क्यूब का वैल्यू कितना आ गया। अच्छा <coughs> हमको आर का वैल्यू निकालना है तो आर का ही वैल्यू डायरेक्ट लिखिए। आर का वैल्यू क्या होगा, r is equal to cube root हो जाएगा फिफ्टी बाई पाई, इसका क्या होगा क्यूब रूट। क्यूब रूट मतलब क्या होता है वन बाई थ्री। अगर देखिए x square equal to two है तो हम कैसे लिख सकते हैं, एक्स इक्वल टू टू का पावर में वन बाई टू। इसी तरह से एक्स क्यूब इक्वल टू अगर टू होगा तो एक्स इक्वल टू क्या होगा, टू का पावर में वन बाई थ्री। ये हम लोग का क्यूब रूट है बस। अब क्या आर तो निकाल चुके हैं हम लोग, अब थोड़ा इसको भी देख लीजिए डिफ्रेंशिएट करके। ये जो D S by D R आया इसका वैल्यू हमको क्या मिलेगा, पॉजिटिव मिलेगा या नेगेटिव मिलेगा, डिफ्रेंशिएट करेंगे उसके लिए हम फिर से। देखिए d square S by D R square, differentiate कीजिए, देखिए क्या होगा, minus two into two hundred, अच्छा माइनस और एक है मतलब ये प्लस होगा, बाय are का पावर में थ्री प्लस पाई आर। अब देखिए यहाँ पे बहुत ही इंपॉर्टेंट चीज आया, ये वाला जो रिजल्ट आया इसमें हमको पता नहीं चल रहा आर का वैल्यू क्या आएगा। ये, ये जो d square S by D S R square है ये तो दोनों पॉजिटिव है, देखिए दोनों पॉजिटिव है, अगर दोनों पॉजिटिव है मतलब ग्रेटर देन जीरो होगा, ग्रेटर देन जीरो हुआ तो हमको minima मिलेगा, मिनिमम वैल्यू मिलेगा, ठीक है, मिनिमम सरफेस एरिया होगा। ये हम लोग का आ गया क्या, मिनिमम सरफेस एरिया। अब आर का वैल्यू अगर आपको पता है तो आप यहाँ से एच का वैल्यू भी निकाल सकते हैं, ठीक है। एच का वैल्यू कैसे निकालेंगे, अच्छा एच का रिलेशन क्या निकाले थे हम लोग, h is equal to hundred by ऐसे था pi r square h is equal to hundred, मतलब एच का वैल्यू पाई आर स्क्वायर इतना आएगा। बस ये आर का वैल्यू जो निकला है ये वैल्यू आप यहाँ पे पुट कर दो। देखो कैसे पुट करेंगे, ये ये वैल्यू को हम पुट कर देंगे।
H is equal to क्या हो जाएगा? एच इज इक्वल टू होगा हंड्रेड बाई पाई और ये देखिए fifty by fifty by pi, इसके पावर में क्या है? <coughs> इसका पावर में वन बाई थ्री है। वन बाई थ्री है और देखिए ये स्क्वायर भी है मतलब इसको स्क्वायर कर देंगे मतलब टू बाई थ्री हो जाएगा। ठीक है, ये हम लोग का हाइट हो जाएगा। ये क्या हो गया? हम लोग का हाइट हो गया। तो बस रेडियस भी निकल चुका है और ये हाइट भी निकल चुका है। तो यही दोनों हम लोग को निकालना था। Dimension of the close cylindrical can निकल चुका है।